स्वागत है फिर से आप सबका मेरे चैनल में जिसका नाम है geesa education. मैं संदीप शर्मा आपके सामने, और आज फिर एक टॉपिक को आगे बढ़ाते हुए newton's law में हम लोग Spring force डिस्कस करने जा रहे हैं, ठीक है। लेकिन उसके पहले मैं ये निवेदन करना चाहूँगा कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ जल्दी से सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें, ताकि ऐसे ही बहुत से इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मैं आपके लिए बनाता रहूँ और लगातार मैं इंस्पायर होता रहूँ। करनी है तो अब हम लोग आगे बात करते हैं। देखिए ऐसा है कि आज हम लोग बात करेंगे Spring force की। देखिए Spring force क्या होती है, हम लोग इस चीज़ को समझते हैं। आज के वीडियो में हम लोग Spring force डिस्कस करेंगे, उससे संबंधित प्रॉब्लम्स करेंगे, pseudo force से कुछ एग्जांपल्स करेंगे, यानी न्यूटन्स की लॉ को हम लोग आगे बढ़ाएंगे, है ना। देखिए स्प्रिंग क्या है एक्चुअली, स्प्रिंग एक आप ऐसे समझ लीजिए कि एक हेलिकल शेप के वायर को, जैसे कोई हेलिकल शेप का कोई स्टील या लोहे का वायर है, उसको हेलिकल, हेलिकल समझ रहे हैं ना आप उसको इस प्रकार से, मतलब अगर आप एक रॉड लीजिए, रॉड पे अगर आप वायर को राउंड अप कीजिए तो जो शेप आएगी, जैसे आपने सोलिनॉइड देखा होगा, है ना, इलेक्ट्रिसिटी में हम लोग ये सब मैग्नेटिज्म में हम लोग सब डिस्कस करेंगे, तो उस प्रकार की शेप को हम लोग सोलिनॉइड कहते हैं। सोलिनॉइड और स्प्रिंग एक तरह की एक ही तरीके की लगभग लगभग शेप होती है, ठीक है। तो ये स्प्रिंग जो होती है वो कैसे बिहेव करती है आप समझ लीजिए। जब भी स्प्रिंग को खींचा जाता है, whenever you are going to extend a spring or compress a spring, always there will be an opposing force जो आपके मूवमेंट को अपोज करेगी, है ना। यानी अगर आप खींचेंगे तो स्प्रिंग पीछे की ओर आप पर एक फोर्स लगाएगा, जिसको उसकी स्प्रिंग की रिस्टोरिंग फोर्स कहते हैं। अगर आप इसको कंप्रेस करेंगे, यानी अब की बार आप इधर इसको प्रेस करेंगे तो वो बाहर की ओर आपकी ओर आप पर एक फोर्स लगाएगा। यानी कि स्प्रिंग को अगर आप दबाते हैं, कंप्रेस करते हैं तो वो बाहर की ओर फोर्स लगाता है, एक्सटेंड करते हैं, यानी हमेशा स्प्रिंग पर जो फोर्स लग रही है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कि जितना आप डिस्प्लेसमेंट दे रहे हैं। यानी कि अगर थोड़ा खींचोगे तो यार थोड़े ताकत से वो खींच रहा होगा वापस, अगर ज़्यादा आपने खींच दिया तो ज़्यादा ताकत से आपको खींचेगा, अगर थोड़ा कंप्रेस किया है थोड़ी ताकत से आपको पुश करेगा। तो ये तो श्योर है कि ये जो फोर्स है स्प्रिंग की, रिस्टोरिंग फोर्स, वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है कितना डिस्प्लेसमेंट आप दे रहे हैं, चाहे वो खींचना हो चाहे वो कंप्रेस करना हो। इसको बात को पूरा करते हैं, इसके साथ माइनस साइन लगा देते हैं। माइनस साइन ये बताता है कि ये जो फोर्स का डायरेक्शन है हमेशा आपके डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट लग रहा है। Force is directly proportional to minus time displacement, यानी कि अगर आप इसको खींचते हैं और डिस्प्लेसमेंट इधर देते हैं तो जो आप पे स्प्रिंग पे स्प्रिंग की फोर्स लगेगी वो इस डायरेक्शन में लगेगी, ठीक है। और अगर आपने कंप्रेस कर दिया, मान लेते हैं कि आपने इस तरफ इसको कंप्रेस किया तो आप पर बाहर की ओर लगेगी। इसको आसान शब्दों में हम लोग जल्दी से देख लेते हैं। मैं ज़रा इसको रब कर दे रहा हूँ। ओके, रब करके मैं बना देता हूँ क्या मैं कह रहा हूँ। देखिए मैं ये कह रहा हूँ कि अगर तुम स्प्रिंग को कंप्रेस करते हो, मान लेते हैं ये ये स्प्रिंग नेचुरल थी, अब की बार तुमने इसको क्या किया, कंप्रेस कर दिया है ना, ये थोड़ा कंप्रेस हो गई इसलिए और घना दिख रहा है ये, आपने इसको एक्स कंप्रेस कर दिया है, तो आप पर जो फोर्स लग रही होगी वो बाहर की ओर लग रही होगी। कितनी लग रही होगी, हमने बताया है कि फोर्स यहाँ पे जो होती है directly proportional to minus time displacement होती है। जब भी फोर्स प्रोपोर्शनैलिटी हम लोग हटाते हैं तो एक कांस्टेंट लगाते हैं, तो कांस्टेंट हम मान लेते हैं के लगा देते हैं, तो ये स्प्रिंग की फोर्स आ गई। ठीक है, तो यानी अगर आपने इसको कंप्रेस किया है तो आप पर बाहर की ओर के एक्स लगेगी। ध्यान रखिएगा, माइनस तो ये दर्शा रहा था कि आपके डिस्प्लेसमेंट के अपोजिट, तो ये जो के एक्स लग रही है बाहर की ओर लग रही है। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप इसको एक्सटेंड कर देते, यानी ये इसकी नेचुरल लेंथ है, नेचुरल लेंथ से आप, ये इसकी नेचुरल लेंथ है, सॉरी, ये नेचुरल लेंथ से आप इधर लेके आए हैं, अब की बार नेचुरल लेंथ से आप आगे लेके जाएंगे। ठीक है, यानी ये इसकी नेचुरल लेंथ है, नेचुरल लेंथ से कंप्रेस कर दिया तो बाहर की ओर धक्का देने अब की बार खींच लिया, जब बाहर खींचे तो जितना भी डिस्प्लेसमेंट किए हो उस डिस्प्लेसमेंट के मैग्नीट्यूड की फोर्स लगेगी और वो अपोजिट डायरेक्शन में लगेगी। यानी इस समय जो आप पर फोर्स लग रही होगी वो उस, उस इस डायरेक्शन को, इस चीज़ को हम लोग यहाँ बना के दिखा देते हैं, क्योंकि आप यहाँ से खींच रहे हैं तो आप पर इस तरफ लग रही होगी कितनी, के एक्स। माइनस तो केवल ये दिखाता है ना कि वो आपकी फोर्स की डायरेक्शन आपके डिस्प्लेसमेंट के रिस्पेक्ट में कैसी है, माइनस का केवल ये मतलब है। तो उधर आप दिखाइए तो के एक्स आप पॉजिटिव रूप में इधर दिखाइए, क्योंकि है ना आपकी, आपने जो इसको एक्सटेंड किया है उसके हिसाब से के एक्स इस तरफ डायरेक्शन में लग रही है। ठीक है, इस चीज़ को बहुत अच्छे से समझने के लिए हम <clears throat> जल्दी से कुछ एग्जाम्पल्स लेते हैं और अपनी बात को और क्लियर करते हैं। देखिए ये जो फोर्स कांस्टेंट होता है स्प्रिंग का, अगर इसको देखा जाए तो अलग-अलग स्प्रिंग्स के लिए अलग-अलग होता है। अगर आप एफ बाई एक्स कर दें तो ये के होगा, अभी माइनस मत रखो, अभी केवल ये देखो कि के की वैल्यू किस बात पे डिपेंड करती है। जो जितनी अधिक फोर्स लगे और जितना कंप्लीट स्पेस, ये चीज़ जितनी ज़्यादा होगी, ये चीज़ जितनी कम होगी, ये ज़्यादा हो और ये कम हो तो के बड़ा होगा। यानी जितनी मजबूत स्प्रिंग होगी, यानी कि आप ताकत बहुत लगा रहे हैं और डिस्प्लेसमेंट कम ले पा रहे हैं, अगर बहुत ताकत लगाने पे भी वो कम कंप्रेस या एक्सटेंड हो रही है तो इसका मतलब उस फोर्स का, उस स्प्रिंग का कांस्टेंट ज़्यादा होगा। जिसका कम होगा उसमें कम ताकत में ही ज़्यादा खींच सकते हो और या दबा सकते हो उसको। ठीक है, बड़ी सिंपल सी बात है, ख़त्म हो गई। इसको मैं वो करता हूँ और अब मैं कुछ एग्जाम्पल्स के ज़रिए आपको समझा देता हूँ कि क्या मैं कह रहा हूँ। Okay, it's very simple, follow the video till the end, it's very needed. Okay, so let's see what I am trying to say. Uh, suppose, uh, ये हमारा कोई मान लेते हैं कि वेज है, ऐसे वेज बना लेते हैं और ये दीवार के सहारे मान लेते हैं, ये पूरी एक दीवार है, दीवार के सहारे ये लगा हुआ है। हम क्या करते हैं, यहाँ से एक स्प्रिंग को बांधते हैं और यहाँ पर एक ब्लॉक लगा देते हैं, ठीक है। ये लग गया ब्लॉक, एम मास का ब्लॉक है, ठीक है। तो इस समय अब मुझे कोई कहे इसकी एफबीडी बना के दिखाओ, तो देखो ऐसा है गुरु, बहुत सिंपल तरीके से काम करना है आपको। आप एक तो इसका वेट नीचे, पहले आप रिजॉल्व मत करिए, सबसे पहले तो आप सीधे एफबीडी बनाइए। एक तो वेट इसका नीचे लग रहा होगा, ठीक है, और एक लग रहा होगा नॉर्मल, जो इस सरफेस, हमेशा सरफेस के नॉर्मली लगता है, तो सरफेस को जिस ताकत से दबा रहा होगा उस ताकत से सरफेस भी दबा रही होगी, क्योंकि हमेशा सरफेस के नॉर्मल लगाया जाता है वो। तो सीधी सी बात है, अगर ये नॉर्मल इस पर लग रहा है तो इस वाले ब्लॉक पे भी नॉर्मल नीचे लग रहा होगा, है ना। तो जो नॉर्मल ऊपर लग रहा है इस पर, उतना ही नॉर्मल इस पे जब इजी इसकी एफबीडी बनाएंगे then we are going to draw that particular thing, okay. और क्या फोर्स लग रही है, और इस डायरेक्शन में क्योंकि आप इसको खींच रहे हैं, स्प्रिंग को खींच रहे हैं आप, तो स्प्रिंग आप पर ऊपर की ओर रिस्टोरिंग फोर्स लगाएगी, है ना। खींचने जिस तरफ आप डायरेक्शन देते हैं फोर्स का, उसके अपोजिट स्प्रिंग आप पर फोर्स लगाती है। तो अगर अलग से मैं एफबीडी बना दूं इसकी, तो स्थिति ये होगी कि नीचे एमजी लग रहा है भाई, ठीक है, इधर नॉर्मल रिएक्शन लग रहा है और इधर लग रहा है के एक्स। मान लेते हैं जो भी डिस्प्लेसमेंट आपने इसको खींच लिया, इस वेट की वजह से जितना भी डिस्प्लेस हुई होगी उसके बराबर की के एक्स इस पर फोर्स लग रही होगी स्प्रिंग की इधर, ठीक है। अब करना कुछ नहीं, आप चाहें तो आप इसको रिजॉल्व कर लेते हैं, काम खत्म हो जाता है। इस एम जी को रिजॉल्व कर लेते हैं, एक एम जी का कंपोनेंट ये होता है, इसको एम जी कॉस थीटा कहते हैं। क्यों कहते हैं कॉस थीटा, आपको पता है अगर ये थीटा है वेज का एंगल तो ये भी थीटा होगा, तो ये एम जी कॉस थीटा हो जाता, ये एम जी साइन थीटा हो जाता, है ना, एम जी साइन थीटा, और ये एम जी कॉस थीटा हो जाता। आप यहाँ दे दीजिए, ये एम जी है, एम जी कॉस थीटा, और ये है एम जी साइन थीटा, ठीक है। अब इस फोर्स को चाहो तो बीच वाली को हटा सकते हो क्योंकि उसको तुमने रिजॉल्व कर दिया है, ठीक है, या तो उसको लिखो या उसको लिखो, बस, ठीक है। हम अगर ये अब इस समय बैलेंस स्टेट में होता, सपोज मैं कह रहा हूँ कि ब्लॉक आपका बैलेंस्ड है इस पोजीशन पे, तो सीधी सी बात है, यानी कि M G sine theta K X के बराबर होता और ये नॉर्मल जो है वो एम जी कॉस थीटा के बराबर होता, है ना। किसी भी डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लीजिए तो एन लिखते हैं, अगर ऊपर पॉजिटिव है इस डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हैं, ये प्लेन ऐसे देख रहा हूँ मैं, तो ये पॉजिटिव है तो ये नेगेटिव, इसको पॉजिटिव मानते तो उसको negative. F net is equal to M A लिखना है तो N minus M G cos theta is equal to जो भी इसका मास होता इंटू एक्सेलरेशन, तो वो तो एक्सेलरेशन जीरो है क्योंकि ये रुका हुआ है। इस डायरेक्शन में देख लीजिए, M G sine theta minus K X is equal to mass time, इस डायरेक्शन में भी कोई एक्सेलरेशन नहीं है, तो normal is equal to M G cos theta आ जाता है, क्योंकि ये चीज़ तो ज़ीरो हो जाती।
और M G sine theta is equal to K X हो जाता है, चूँकि ये चीज़ अगेन जीरो हो जाती है, ठीक है, समझ में आया। और एग्जाम्पल देखते हैं इसको। मान लेते हैं कि अब की बार कुछ स्थिति इस प्रकार की बन रही है। किस प्रकार की? कुछ ऐसे बन रही है, मान लेते हैं, मान लेते हैं ये ऐसी दीवार है, इस प्रकार की दीवार है, और यहाँ पर कोई वेज लगाया हुआ है हमने, ठीक है, ये वेज है हमारा, वेज थोड़ा ठीक से बना लेते हैं, थोड़ा अच्छा बना नहीं है, ये, ये ऐसे वेज बना लिया, थीटा एंगल का वेज है। और मान लेते हैं कि यहाँ पर एक स्प्रिंग लगी है और ये स्प्रिंग को दबा दिया, मतलब कि ये जितनी लेंथ की स्प्रिंग थी ये स्प्रिंग को इसने कुछ दबा रखा है। अब ये कैसे दबा रखा होगा उसको भी क्लियर करते हैं। मान लेते हैं यहाँ पे एक पुली लगी हुई है, ठीक है, और पुली ऐसे बंधी हुई है इस पर, और ऐसे होते हुए पुली से एक मास यहाँ पे लगा दीजिए, ठीक है, इतनी बात समझ में आई। मान लो ये स्टेटस है, यहाँ पे एक मास है, यहाँ पुली बंधी हुई है, ये स्प्रिंग थोड़ी सी दबी हुई है, कंप्रेस मान लेते हैं ये एक्स कंप्रेस हो चुकी है। तो अब मुझे एफ बी डी बनाने को कहा जाए तो बड़ी सिंपल बात है, सबसे पहले इसकी बनाते हैं। देखिए ये एक तो इसका वेट नीचे लग रहा होगा, ऊपर टेंशन टी लग रही होगी, और चूँकि ये इसको दबा रहा होगा तो उसकी वजह से नॉर्मल लग रहा होगा। तो अगर हम ये छोटे वाले ब्लॉक का अलग बनाते हैं तो देखिए ये ब्लॉक है, इस पर नॉर्मल एन लग रहा है, इस डायरेक्शन पे इस पर टेंशन लग रही है और इस डायरेक्शन पे वेट लग रहा है, ठीक है। अब वो बात अलग है कि मुझे इक्वेशन लिखनी है, if I have to write the equation then I have to resolve this M G. You can resolve any of the forces, doesn't matter that it's specific that every time you have to resolve the mg. Sometimes you can resolve the normal, sometimes tension, according to the problem. According to the problem, to make it easy, to make it, um, simplified further, okay, you can make any kind of, uh, substitution or manipulation, whatever you need, you, you feel the need to be doing so at that stage. So यहाँ पे आप mg cos theta, mg sin theta ऐसे करके mg sin theta, mg cos theta करते तो ये हो जाता। सबसे पहले मैं अभी इस ब्लॉक की बनाने जा रहा हूँ, चूँकि ये थोड़ा सा नया है, आपको हो सकता है थोड़ा इसमें इंटरेस्ट हो कि ये वेज की कैसे बनेगी। देखो चूँकि वेज पे ही स्प्रिंग लगी हुई है ना, अब इस ब्लॉक को दिमाग हटा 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 दिए, ब्लॉक की वजह से, ये ब्लॉक की वजह से जो नॉर्मल लग रहा था वो लगा दिए भाई इस पर, इसको नॉर्मल नाम दे दिया, वही नॉर्मल जो इस पर लग रहा है। नॉर्मल तो हमेशा इक्वल एंड अपोजिट होता है ना, हमेशा ये करना है आपको, आप हमेशा ऐसे दिखा सकते हैं, लेकिन ये याद रखना अगर आप ऐसे दिखाने के बजाय हमेशा जब भी सरफेस हो ऐसे ऐसे दिखा दीजिए। ये याद रखना कि जो इस पर लग रही होगी वो ये वाली होगी और जो इस पर लग रही होगी वो ये वाली होगी, ठीक है। तो वो सब ना करके हम लोग डायरेक्टली ऐसे एक ठो इस पे ही वाला पे दिखा देते हैं कि इस पे कितनी लग रही है इस वाले पर। उसी प्रकार से जितनी इस पे लग रही होगी तो उसी प्रकार से उतनी, जितना ताकत से ये इस ब्लॉक को दबा रहा होगा उसी ताकत से वेज ब्लॉक को दबा रहा होगा। इस वेज पर नॉर्मल लग रहा है, ठीक, और वेज पे ध्यान रखना कि हमें केवल वेज का बनाना है, केवल वेज का बनाना है, केवल वेज दिमाग में रखिएगा, ठीक है, वेज पर लगने वाली फोर्स, किसी और बॉडी की बात नहीं कर रहे। अब ये पुली इस वेज का ही हिस्सा है, ये पुली इस वेज का हिस्सा है, तो क्यों ना ये भी फोर्स दिखा दें। तो टेंशन टी ऐसे लग रही है और एक टेंशन इसकी ऐसे लग रही है। चूँकि पुली और वेज एक साथ हैं, ये देखिए पुली वेज के साथ मूव कर रही है, अलग नहीं है वेज से, लेकिन ये मास अलग था वेज से, वो तो वेज पे स्लाइड कर रहा है या स्लाइड कर सकता है, ऐसी पॉसिबिलिटी है। This block has a tendency to slide on the wedge, it's not a part of the wedge, but this pulley is a part of a wedge, so whatever the force is acting on a pulley you have to draw it, ठीक है, because since pulley is a part of a wedge then you have to draw whatever the force is acting on a pulley. So these are the two tension acting on a pulley, you can say यहाँ पे टेंशन, ये टेंशन देख सकते हैं आप। इस दीवार पे भी टेंशन ऐसे लग रही होगी, उससे तो मतलब हमें है नहीं। इसको दबा रहे हो तो ये दीवार भी इसको दबा रही होगी के एक्स से, और ये इसको दबाया है तो उधर, तो इस तरफ आप दिखा सकते हैं के एक्स लग रही होगी, क्योंकि स्प्रिंग को आपने कंप्रेस किया है, है ना। मैं यहाँ लिख दे रहा हूँ ताकि आपको याद रहे, आपने कंप्रेस किया है। ये देखिए समझाने के लिए केवल, ये कोई सवाल नहीं है, it's only to explain. I will be discussing problem later on, okay. तो के एक्स ऐसे लग रही होगी। और बताओ कुछ लग रहा है? हाँ, क्यों नहीं लग रहा है। इसका जो भी मास होगा, मान लेते हैं ये एम मास की थी, तो एम जी नीचे लग रहा होगा, बदले में ग्राउंड का एक रिएक्शन इस पर लग रहा होगा, वो अलग चीज़ है, ठीक है। ये बात समझ में आई आपको? अब कोई दिक्कत यहाँ पर कुछ भी अब ऐसा बचा है जो मैं नहीं लगाया हूँ? सब कुछ लग गया है, कहानी ख़त्म, ठीक है। अब बस इसको रिजॉल्व करना है आपको, आप बहुत ईजिली रिजॉल्व कर सकते हैं। आप क्या करिए, इस टेंशन को एक इस डायरेक्शन में, एक इस डायरेक्शन में रिजॉल्व कर लीजिए। इस नॉर्मल को आपने इस डायरेक्शन में, इस डायरेक्शन में रिजॉल्व कर लिया, और के एक्स तो ऑलरेडी आपके पास हॉरिजॉन्टली है ही, यानी रिजॉल्व करके अगर मैं दिखाऊं आपको तो ये ऐसा नज़र आएगा। ए ये आपका वेज है, ठीक है, हॉरिजॉन्टल और वर्टिकल में ही हम लोग रिजॉल्व करेंगे। ये एम जी है, ये आर ऊपर है, इधर के एक्स है, ये तो ऑलरेडी है, हॉरिजॉन्टल है, ये दोनों वर्टिकल है, तो ये तो काम हो रखा है। नॉर्मल का दिखा देते हैं, अगर नॉर्मल ऐसे है तो एक नॉर्मल कंपोनेंट जो है आप ऐसे दिखा दीजिए, एक कंपोनेंट आप ऐसे दिखा दीजिए। अब कौन सा थीटा होगा कौन सा नहीं होगा आपको पता होना चाहिए। अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, तो ये वाला कंपोनेंट एन कॉस थीटा हो जाएगा और ये वाला कंपोनेंट एन साइन थीटा हो जाएगा। हो सकता है आपको उधर से विजिबिलिटी इतनी फाइन नहीं लगती हो क्योंकि बहुत छोटा हो जा रहा होगा, बट आप कोशिश करेंगे तो आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो N cos theta N sine theta में रिजॉल्व कर लिया। इसी प्रकार से ये वाली टेंशन तो ऑलरेडी इधर थी, तो ये वाली टेंशन तो आपने ऐसे दिखा दी इस पर, ठीक। और ये वाली टेंशन को, अब ये वाली टेंशन को आप एक ये कंपोनेंट बना लीजिए, एक ये कंपोनेंट बना लीजिए, तो ये वाला कंपोनेंट टी कॉस थीटा हो जाएगा, आप ऐसे दिखा दीजिए, इधर टी कॉस थीटा हो जाएगा, और ये वाला कंपोनेंट जो होगा वो टी साइन थीटा हो जाएगा। बस ख़त्म। अब आप देख लीजिए इस सीध में अगर आप देखें तो चाहें तो आप लिखें M G plus N sine theta plus T sine theta, ये लिख देते, और आप माइनस साइन लगा देते आप आर पे, और बस, और तो कुछ नहीं था इस तरफ में। इसी प्रकार से हॉरिजॉन्टली देखते तो हॉरिजॉन्टल में आपको इधर पॉजिटिव में के एक्स दिखाई देती और बस, और अपोजिट डायरेक्शन में आपको टी साइन थीटा दिखाई देती और एन कॉस थीटा दिखाई देता। ठीक है, कोई इक्वेशन, कोई ये प्रॉब्लम नहीं है कि मैं इसको डिस्कस करूँ। इसमें प्रॉब्लम जैसे ही आती है मैं आपको डिस्कस करके बताता हूँ। ठीक है, अब एक pseudo force का एग्जाम्पल मैं डिस्कस करता हूँ, उससे हम लोग को सारी बातें क्लियर होंगी। ठीक है, मैं पहले इसको रब कर दे रहा हूँ। तो अब डिस्कस करने जा रहे हैं कुछ प्रॉब्लम्स। देखिए प्रॉब्लम्स के ज़रिए ही आपकी सारी क्वेरीज क्लियर होंगी। प्रॉब्लम्स को आप बहुत ध्यान से देखिए। Do look problems very carefully, try to analyse how am I solving the problem, what are the things I am taking in account, how am I deciding the approach. और ये सारी चीज़ें आपको बेहतर बनाएंगी, आपको, अ, वो सक्षमता देंगी कि आप खुद से प्रॉब्लम को देख के डिसाइड कर पाएंगे कि मुझे क्या कंसेप्ट अप्रोच करना चाहिए। ठीक है, देखिए pseudo force का मैं एक एग्जांपल ले रहा हूँ यहाँ पे। ठीक है, मैं क्या करने जा रहा हूँ, मेरे पास एक वेज है, इस प्रकार का मैंने वेज बना दिया। ठीक है, मान लेते हैं इस वेज का मास कैपिटल एम है और इसके ऊपर एक स्मॉल ब्लॉक रखा है, इसको स्मॉल एम कह दीजिए। ठीक है, मान लेते हैं ये सारी सरफेस स्मूथ है, ये सरफेस जिस पे ये रखा हुआ है वेज, मान लेते हैं वो भी स्मूथ है, ये भी स्मूथ है। अभी फ्रिक्शन में इन्वॉल्व नहीं कर रहा हूँ क्योंकि फ्रिक्शन एक, एक अलग से टॉपिक है and it contains a lots of thing. So I would be making a special video on it completely based on friction, and there we are going to analyze friction in a different manner, so that because friction, and then after analyzing the friction you will become completely capable in doing the problems, in doing the problems of Newton's law of motion, because here whatever the problems we are discussing, we are not involving friction in it. Okay, so here there is no friction whatsoever, no friction between the complete wedge and the ground, there is no friction between the small mass and the wedge itself. Okay, no friction whatsoever. Now what's happening? Let's see what I am saying. This wedge is moving in this direction with an acceleration A, suppose. This is the only thing given. ये पूरा वेज इस डायरेक्शन में ए एक्सेलरेशन से जा रहा है, बस यही दिया हुआ है। तुम्हें ये ए एक्सेलरेशन बताना है कि कितना होगा। अब हम लोग क्या करेंगे, अब इसको अपना दिमाग, अपने चक्षु, अपनी आंख केंद्रित कीजिए यहाँ पे और सोचिए। ये एक ऐसा फ्रेम है जो एक्सेल, क्योंकि ये स्मॉल ब्लॉक इस बड़े वाले वेज पे रखा है और बड़ा वाला वेज इटसेल्फ ए एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है। हमने यह सीखा है कि कोई भी फ्रेम या कोई भी प्लेटफॉर्म जो खुद एक्सेलरेट कर रहा हो वो नॉन इनर्शियल हो जाता है, और जैसे ही वो नॉन इनर्शियल हो जाता है उसमें एक्सेलरेशन होता है, उसके संबंधित अगर हम कोई बात करेंगे, यानी उसके संबंधित कोई बॉडी जो इस पर रखी हुई है, इस, इसकी चाहे वो भले ही मूव कर रही हो या मूव ना कर रही हो, इसके टच में है, कोई ऐसी बॉडी के टच में है जो एक्सेलरेट कर रही हो, तो उस पर pseudo force लगेगी। याद रखिए, फिर से दोहरा रहा हूँ व्हाट आई एम सेइंग कि whenever the body is on a particular body which is having an acceleration, so if it is having an acceleration, the small body which is in contact of the bigger body which is in acceleration will be acted upon by the pseudo force. Doesn't matter whether body is moving or not moving. ये बॉडी मूव कर रही हो ना कर रही हो, लेकिन इस पर pseudo force लगेगी। अब आगे, आगे की बात हम लोग क्लियर करते हैं। ये एक्सेलरेशन से इधर मूव कर रहा है, तो देखो सबसे पहला काम ये करो कि इस पर इस डायरेक्शन में एक pseudo force लगा दो। जिसका एक्सेलरेशन इधर है तो एक सूडो एक्सेलरेशन इस पर इधर लगेगा, ए लिख लो और स्मॉल मास एम लिख लो। ये हो गया इस पर, ठीक। ये सबसे पहला काम हमने कर दिया। बाकी आप एक काम कीजिए, इस छोटे वाले ब्लॉक का वेट नीचे आप बना लीजिए। बाकी एफ बी डी में जो बनाना सीखा है आपने, नॉर्मल आपने ऐसे सीखा ही बने बनता ही है, ठीक। ये तीन फोर्सेस, एक नॉर्मल, एक वेट और एक एम ए यहाँ लग रही है। बात खत्म, कोई कंफ्यूजन है यहाँ पे? आपको क्या क्या फाइंड करना है, पहला नोट कीजिए, पहला आप लिख लीजिए कहीं पे, पहला फाइंड करना है आपको। I will be giving the question in your, see the screen over here, you will getting the question, see the question carefully. Okay, so what are the things asked in this question? Acceleration A यानी कि ये वेज किस एक्सेलरेशन से मूव कर रहा है, और दूसरा ये स्मॉल वाला ब्लॉक है ये किस एक्सेलरेशन से, किस एक्सेलरेशन का मतलब किस acceleration relative to the wedge, यानी relative to the non inertial frame. ये स्मॉल वाला ब्लॉक किस एक्सेलरेशन से किस इस वेज के रिस्पेक्टिव मूव कर रहा होगा। तो मान लेते हैं, हम सपोज कर लेते हैं, चूंकि मैं देख रहा हूं कि इधर की तरफ तो कोई फोर्स लग नहीं रही है, तो हंड्रेड परसेंट बात है कि यानी कि एम ए का अगर एक ये एम ए लग रही है इस पर, तो एम ए का एक कंपोनेंट इधर लग रहा होगा, एम ए का एक कंपोनेंट इधर लग रहा होगा। बात समझ में आ रही है? यानी मैं ये कह सकता हूँ एम ए का एक कंपोनेंट इधर लग रहा होगा और एम ए का एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में लग रहा होगा। जो इस डायरेक्शन में लग रहा होगा ये बताने की ज़रूरत नहीं है, अगर ये एंगल थीटा है तो ये भी थीटा हो जाएगा। तो ये वाला, ये जो एम ए का ये वाला कंपोनेंट होगा ये होगा एम ए कॉस थीटा, लिख लो, क्योंकि ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा। और ये वाला कंपोनेंट होगा, ये वाला जो मैंने बनाया है एम ए साइन थीटा।
तो एम ए कॉस थीटा इसको नीचे लेके आएगा। ये बताने की बहुत आवश्यकता है कि एम ए कॉस थीटा की वजह से ये नीचे आ रहा है। तो ये नीचे जो आ रहा है उसका एक्सेलरेशन इस वेज के रिस्पेक्ट में कितना है ये बताना है आपको। तो कोई बात नहीं है, वेज के रिस्पेक्ट में बताना है तो हम नॉन इनर्शियल, ये वेज हमारे लिए नॉन इनर्शियल फ्रेम हो गया और इसके अंदर pseudo force हमने लगा ही दी है। बस pseudo force लगा के हम मान लेते हैं कि इसका एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में जो है उसको नाम दे देते हैं ए रिलेटिव। मैं इसको लिख देता हूँ, इस डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन से आ रहा है ये मान लेते हैं ये ए रिलेटिव है, उसको ए आर लिख लेते हैं। अब हम बस केवल काम करें कि इस डायरेक्शन में जो जितनी भी फोर्सेज हैं, जितनी भी इस डायरेक्शन में फोर्स हैं उसको एफ नेट लिख लें, जो भी नेट फोर्सेस इस डायरेक्शन में हैं, और वो बराबर होगा जो भी इस बॉडी का मास है इनटू एक्सेलरेशन। इस डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है उसको हमने ए आर मान लिया है। क्या मान लिया है? ए आर। देखो अब काम ख़त्म हो जाएगा। सबसे पहला काम आप ये करिए कि आप एम ए इस डायरेक्शन में जो फोर्स है आप इसको लिखिए एम ए कॉस थीटा इस डायरेक्शन में, एम ए की ये, एम ए का ये वाला कंपोनेंट, बाकी ये वाला एम ए साइन थीटा और नॉर्मल तो इससे 90 डिग्री बना रहा है ना, तो 90 डिग्री बना रहा है तो अगर इन दोनों का तुमने कॉस कंपोनेंट लिया भी तो कॉस 90 तो ज़ीरो हो जाएगा, यानी ये डायरेक्शन की जो फोर्स है वो इधर कुछ भी कंट्रीब्यूट नहीं कर रही है। आप देख लीजिए, आपको तो हर फोर्स का कॉस कंपोनेंट लिखना होता है, तो एक जो, जो भी 90 डिग्री पे फोर्स होती हैं वो कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं देती हैं आपको, ये याद रखिएगा। अब ये वाला देखो, ये वाली फोर्स तो कुछ कंट्रीब्यूशन दे ही रही होगी, इस वाली फोर्स का एक कंपोनेंट इस डायरेक्शन में होगा वेट का, जिसको आप चाहें तो एम जी कॉस थीटा लिख सकते हैं, और इस डायरेक्शन में होगा एम जी साइन थीटा। खत्म, कहानी खत्म। तो हम लिखते हैं एम ए कॉस थीटा इस डायरेक्शन में आ गया, प्लस एम जी का भी कंपोनेंट मुझे कुछ ना कुछ मिल रहा है उधर, जो कि है एम जी साइन थीटा, ठीक, और दैट इज इक्वल टू जो भी इसका मास है इनटू इस डायरेक्शन में जो एक्सेलरेशन है उसको हमने लिख लिया है ए रिलेटिव। रिलेटिव इसलिए लिखा है क्योंकि विद रिस्पेक्ट टू वेज हमको पता करना है। कहानी खत्म। आप चाहें तो एम एम काट दीजिए, ये आ गया आपका relative acceleration of the block with respect to the wedge. कितना आ गया? A cos theta plus G sine theta आ गया। ये तो तुम्हारे पास आ गया भाई, कोई कंफ्यूजन है? ये चीज़ आ गई ना, इसको तुम अपने से भी करना तब अच्छे से क्लियर होगा और अच्छे से। अब ये एक्सेलरेशन तो अभी नहीं निकला, अभी ये एक्सेलरेशन की भी वैल्यू हमको इनके टर्म्स में निकालनी है। अब क्या करते हैं देखो, अब एक काम करो, अब जो इस डायरेक्शन में कंपोनेंट है, इस डायरेक्शन में तो कोई मोशन नहीं हो रहा ना, इस डायरेक्शन में अरे बॉडी ऐसे आ रही है यार, इधर इधर तो नहीं जा रही ना, तो यानी कि इस डायरेक्शन में इक्विलिब्रियम पे है, यानी इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन उसका ज़ीरो है। तो लिख लेते हैं, मान लो ऊपर की डायरेक्शन को पॉजिटिव मानते हैं, तो जो ऊपर फोर्स लग रही है, एक एन लग रही है एन, एक लग रही है M A sine theta is equal, और अपोजिट डायरेक्शन में वो लग रही है एम जी कॉस थीटा, आप देख सकते हैं अच्छे से देखिए, एन और एम ए साइन थीटा एक डायरेक्शन में लग रही है और अपोजिट में एम जी कॉस थीटा लग रही है। दैट इज इक्वल टू जो भी इसका मास है, और इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन ज़ीरो है, इस डायरेक्शन में कोई एक्सेलरेशन नहीं है, ऐसे आ रही है बॉडी। इज दैट क्लियर? यहाँ तक क्लियर हुआ? कोई कन्फ्यूजन? ठीक है, ये इतना आपके पास आ गया है, यानी आप लिख सकते हैं N plus M A sine theta, और ये तो जीरो ही है, तो चाहो तो M G cos theta equal के उधर ले जाओ तो ये हो जाएगा एम जी कॉस थीटा। इतनी बात समझ में आई आपके पास? ठीक है, इसको मैं ऊपर वाले को रब कर दे रहा हूँ ज़रा। ओके, जो चीज़ नहीं लिखी है आपने लिख लीजिए, पीछे जाके देख लीजिए उसको। ओके, अब एक काम करना है, वेज का तो मैंने बनाया ही नहीं अभी, मैंने वेज की भी बना लेते हैं भाई। ये हमारा वेज है, लीजिए बन गया वेज। ठीक, वेज को अच्छे से बना लेते हैं, ये हमारा वेज कंप्लीट हो गया है। ओके, वेज एंगल थीटा पे है। ओके, वेज एंगल थीटा पे है। क्या क्या फोर्सेस लग रही हैं वेज पे देखो, इस डायरेक्शन में नॉर्मल लग रहा होगा, इसको आप नॉर्मल लिख लीजिए। ठीक, और इस डायरेक्शन में देखिए क्या क्या लग रहा होगा, एक इसका वेट लग रहा होगा और एक ज़मीन का रिएक्शन लग रहा होगा इस पर। ठीक है, और तो कुछ लग ही नहीं रहा भाई, ख़त्म हो गई बात। तो क्या करते हैं, अपने नॉर्मल को हम लोग इस डायरेक्शन में और इस डायरेक्शन में रिजॉल्व कर लेते हैं। जब आप रिजॉल्व कर लिया करिए तो चाहे तो आप बीच वाली फोर्स हटा दिया करिए, क्योंकि उस फोर्स को आपने ऑलरेडी दो डायरेक्शन में रिजॉल्व कर लिया, अब उसको दिखाने की ज़रूरत है नहीं। तो देखो आपको पता होना चाहिए कि ये आप इसको आगे बढ़ाइए तो ये बताने की ज़रूरत होगी कि ये एंगल कितना होगा, बताओ भाई, थोड़ी ज्योमेट्री आप लगाइए, देखिए समझ में आ रहा है ये एंगल कितना होना चाहिए, ये एंगल थीटा है। अच्छा, आप ज्योमेट्री कैसे देखते हैं, that is a very important concept. How you going to determine that what angle should be. यार कुछ नहीं है यार, तुम इसे आगे बढ़ा दो, लो ये ऐसे आगे बढ़ा लो, अभी देखो सब क्लियर हो जाएगा। अरे अगर और, और कन्फ्यूजन हुआ कर तो ऐसे बना लिया करो, ये लो ये लो ये लो, देखो तुम्हारे इस मदद के लिए बता रहा हूँ, ये थीटा है तो ये थीटा हो जाएगा, क्योंकि ये अल्टरनेट हो गया, ये थीटा है तो ये नाइन्टी माइनस थीटा, ये नाइन्टी माइनस थीटा तो यही एंगल ये भी होगा, ये भी नाइन्टी माइनस थीटा होगा, और जो नाइन्टी माइनस थीटा होता है वो वाला कंपोनेंट साइन थीटा हो जाता है। तो यानी कि इस डायरेक्शन में जो कंपोनेंट होगा वो एन साइन थीटा होगा। समझ में आई बात? अब चाहो तो ये सब मिटा लो, कोई दिक्कत नहीं, तो तुम्हें समझाने के लिए बताया था मैंने केवल, है ना, ये तो केवल समझाने के लिए बताया था। तो ये एन साइन थीटा हो गया, ये एन की कैसे देखा जाता है, एन कॉस थीटा हो गया। तो देखो आप इसका वैल्यू लिख सकते हैं, एन साइन थीटा जो है उसको आप लिखिए एन साइन थीटा, और जो इस डायरेक्शन में एक्सेलरेशन है, क्योंकि इस डायरेक्शन में और कोई फोर्स नहीं है आपकी, इस डायरेक्शन में नहीं, इस डायरेक्शन में नहीं है, केवल एन साइन थीटा ही है, और दैट इज इक्वल टू जो भी इसका मास है इनटू एक्सेलरेशन। ठीक है, रही बात नीचे वाले की, वो, वो भी आप लिख लीजिए, हालांकि उसका कोई यूज़ मिलेगा नहीं आपको, मैं बता दे रहा हूँ क्यों। उसको आप लिख सकते हैं एन कॉस थीटा ये वाला प्लस एम जी Minus R is equal to, इस डायरेक्शन में तो कोई एक्सेलरेशन नहीं, तो ज़ीरो। तो इसका कोई बेनिफिट आपको मिलेगा नहीं, क्योंकि ये एक नई चीज़ आ गई, रिएक्शन उसने पूछा नहीं है तो वो रिएक्शन ज़मीन जो दे रही है आप चाहें तो अवॉइड भी कर सकते हैं। इससे ही हमारा काम हो जाएगा। देखो ठीक है, लिख भले ही लीजिए आप, कैसे हो जाएगा, क्योंकि देखो ये इक्वेशन मेरे पास थी, हम ये छोटे वाले ब्लॉक की हमारे पास इक्वेशन थी, इस इक्वेशन में मुझे n नहीं पता था, n हमने दूसरे वाले ब्लॉक से करके निकाल लिया, तो n की वैल्यू हम रख देंगे तो सब कुछ हमारे मतलब का आ जाएगा जो हमें चाहिए। देखिए जब चीज़ें आंसर आपको उन चीज़ों में ही देना होता है जो चीज़ें आपको दी हुई हों, आपको जो जो चीज़ें दी हैं आप कोशिश कीजिए आप आंसर उन सारे टर्म्स में लाइए। जितने मास दिए हैं, ये वाले का मास दिया, ये वाला मास दिया, जो चीज़ नहीं दी है उसको मत बीच में डालिए, फालतू में आपका कन्फ्यूजन होगा। तो एन आप यहाँ से उठा के डाल दीजिए, एन को आप लिख सकते हैं M A upon sine theta, तो यहाँ पे लिख देते हैं एन की जगह लिख देते हैं एम ए। आई होप ये समझ में आ रहा है आपको, M A upon sine theta plus ये होगा M A sine theta is equal to M G cos theta. समझ में आ रही कैसे प्रॉब्लम है? यहाँ तक ये सब मैं पहले मिटा दूँ, ये तो सब आ ही चुका है आपके पास। अब हम लोगों को केवल ये वाला एक्सेलरेशन चाहिए, है ना। See what I am doing, तो M A upon sine theta आप चाहें तो एल सी एम ले लीजिए इस वाले एल एच एस में, तो ये हो जाएगा M A plus M A sine theta sine theta multiply हो जाएगा, ये हो जाएगा sine square theta is equal to और अपॉन आपका साइन थीटा होगा, यहाँ पे नीचे एल सी एम ले लिया हमने, ठीक है, is equal to M G cos theta, ठीक है। Is it all visible from there? Oh come on, it's very visible. अब आप क्या करिए, ए को यहाँ कॉमन ले लीजिए, तो ये ए हो गया, ये हो गया M plus M sine square theta upon sine theta is equal to M G cos theta हो गया। जगह की कमी है, मैं नीचे ज़्यादा नहीं जा सकता, अगर मैं नीचे जाऊँगा तो ये गलत हो जाएगा, मतलब आपको दिखेगा नहीं। मैं काम करता हूँ, ये साइन थीटा मैं इधर मल्टीप्लाई कर देता हूँ, यहाँ से हटा के मैं यहाँ लिख देता हूँ, हो गया, ठीक। अब आप क्या करिए, ये वाली क्वांटिटी उठा के नीचे लगा दीजिए, तो ये आपका एक्सेलरेशन आ जाएगा। मैं डायरेक्ट लिख दे रहा हूँ जिसको, अब मैं ये पूरी क्वांटिटी उठा के वहाँ लिख दे रहा हूँ, ये हो जाएगा m plus m sine square theta, ठीक है। और यहाँ से मैं इसे मिटा दे रहा हूँ, ये आपका एक्सेलरेशन आ गया। आ गया बंधु, भाइयों, स्टूडेंट्स, दोस्तों, आ गया। एक बार फिर से अपने से ही प्रॉब्लम लगाइए, अपने से लगाओ और एक बार भी पीछे देखना ना पड़े, ना वीडियो को पीछे जाना पड़े आपको। Do it completely by yourself, do not take any kind of help whatsoever. Okay, just completely do it by yourself. You are having all the things in your mind, just try to, and even if it does not get clear in one time, just do it number of times. Okay, if at all there is there, you have to give that essential efforts whatever is required. If you are not going to give that effort, you are not going to learn. Simply by seeing, simply by watching the video, you are not going to get anything out of it. Okay, so I am sure you are going to, uh, understand what I am pleading you, that it's called required to do a lot and lot and lot and lot and lot of efforts by yourself. Okay, so ये बात समझ में आई। Let's move to the next question. Okay, I am rubbing this down. Question देखिए आपके स्क्रीन पे है। इनफैक्ट ये क्वेश्चन क्या है, इनफैक्ट ये प्रैक्टिकल प्रॉब्लम है। प्रैक्टिकली ये चीज़ आप महसूस करते हैं, आज मैं ये चीज़ आपको एहसास दिलाता हूँ। देखिए, अगर आपको कोई चीज़ खींचनी हो तो खींचने के दो तरीके हो सकते हैं। आप प्लेटफॉर्म पे खड़े हैं और उस चीज़ को यहाँ पर खड़े होकर आप झुक कर अपने हाथों से उसको पकड़ के किसी रस्सी द्वारा आप खींच रहे हैं, है ना। ये ब्लॉक है मान लेते हैं, इस तरीके से ब्लॉक है, इसको आप खींच रहे हैं। और एक तरीका ये हो सकता है कि आप इस पे खड़े होकर यहाँ पर सीधे आप खड़े हुए हैं और अपने हाथों से आप रस्सी पकड़ के और वो रस्सी एक पुली से होती हुई उस ब्लॉक को खींच रही है। तो एक तरीका ये है, एक तरीका ये है। प्रैक्टिकली आप ये जानते हैं कि ये तरीका ज़्यादा आसान होता है, ज़्यादा आसानी से आप इसमें खींच पाते हैं बजाय कि ये तरीके के। क्वेश्चन में जैसा आपसे कहा गया है वो आप नोट कर लीजिए कि आपको नॉर्मल रिएक्शन बताना है दोनों केस में। देखिए, नॉर्मल रिएक्शन एक्चुअली वो भार होता है, that is the weight which we actually feel. हमें कितना महसूस हो रहा है अपना भार, वो इस बात पे डिपेंड करता है कि नॉर्मल रिएक्शन हम पे कितना लग रहा होता है। आप ग्रेविटी फ्री स्पेस में, स्पेस में चले जाइए तो आपको अपना भार फील ही नहीं होता, आपको वेटलेसनेस होती है। क्योंकि वेट फील होना एक प्रकार की प्रक्रिया है और वो, वो ये बताती है कि एक्चुअली हम पर रिएक्शन कितना लग रहा है। अगर आप पर रिएक्शन नहीं लगेगा तो आप अपना वेट फील ही नहीं कर पाएंगे, है ना। तो यहाँ और यहाँ में क्या फ़र्क हो जा रहा है नॉर्मल रिएक्शन में, आप समझिए इस चीज़ को। देखिए यहाँ पे अगर एफ बी डी बनाएं तो देखिए इस ब्लॉक की एफ बी डी बनाएं तो इस पर टेंशन ऐसे लग रही होगी, आप इसको हाथ से पकड़े हुए हैं तो आप पर टेंशन ऐसे लग रही होगी, है ना। आपका वेट नीचे लग रहा होगा, आपका वेट जैसा कि 60 किलो दिया है तो 600 इंटू जी एम जी आपने लगा दिया और उस पर आप पे नॉर्मल रिएक्शन जो लग रहा होगा उसको एन बता दीजिए आप, ठीक है। और अब अगर ये एफ बी डी हम लोग अलग बनाएं तो अपना पाएंगे हम लोग कि अगर ब्लॉक की बनाते हैं, ब्लॉक का वेट तो नीचे लग ही रहा है, ठीक है, मास इसका, तो ब्लॉक की एफ बी डी बनाते हैं तो पाते हैं इसका ब्लॉक का जो वेट नीचे लग रहा है वो लग रहा है 10 किलो इसका वेट है, जी आप 10 ले लीजिए, तो ये हो गया इतना न्यूटन आप पर, और ऊपर इस पर टेंशन लग रही है।
है ना। तो यानी टेंशन ऊपर ले लीजिए minus hundred newton is equal to, कोई एक्सेलरेशन नहीं, बस केवल आप इसको होल्ड किए हुए हैं तो ये ज़ीरो हो गया, यानी टी की वैल्यू हंड्रेड न्यूटन आ गई, ठीक है। आप अपनी एफ बी डी बनाइए तो देखिए आप भले ही आप इस प्रकार से ऐसे पकड़े हुए हो तो आप पर टेंशन टी ऐसे लग रही है, ठीक है। आपका वेट जो होगा नीचे एम जी यानी कि मास आपका साठ किलो दिया है तो क्यों ना छः सौ न्यूटन ले लें, छः सौ इंटू जी कर लिया हमने। और ज़मीन जो आपको नॉर्मल रिएक्शन दे रही होगी वो तो अलग दे ही रही है, ठीक है। यानी यहाँ पर अगर आप देखें तो नॉर्मल अलग डायरेक्शन में है और आप पर जो आपका वेट और टेंशन एक डायरेक्शन में है, तो इसको ऐसे लिख सकते हैं नॉर्मल माइनस टेंशन माइनस छः सौ इज़ इक्वल टू ज़ीरो। चूँकि F net is equal to M A लिखना होता है मुझे, तो मास एक्सेलरेशन चूँकि आप केवल होल्ड किए हुए हैं, there is no acceleration whatsoever, that's why we are writing it zero. तो यहाँ देखिए normal reaction, normal minus tension आप सौ न्यूटन ले आए हैं, सौ माइनस छः सौ इज़ इक्वल टू ज़ीरो, तो नॉर्मल जो आ गया आपके पास सात सौ न्यूटन आ गया। एग्जैक्टली आपका जो वेट है वो वेट ऑलरेडी 600 न्यूटन आपको फोर्स फील करवाता है और यहाँ पे आपको उठाने में 700 न्यूटन फील हो गए, यानी आप पे भार बहुत बढ़ जाएगा। ये गलत ढंग है उठाने का। वजह समझ में आई क्यों? क्योंकि आपका वेट आपको सपोर्ट नहीं कर रहा है, यहाँ पे आपका वेट ही आपका दुश्मन बन गया है। जो चीज़ उठानी है उसके साथ साथ आपको अपना वेट भी मैनेज करना पड़ रहा है इस प्रकार की प्रक्रिया में। लेकिन अगर हम इसको ऐसे कर लेते तब देखो स्थिति क्या हो जाती। फिर से इस ब्लॉक की एफ बनाते हैं, आप पे टेंशन टी लग रही होगी, यहाँ पे आपका जो भी वेट है जो कि आप कह सकते हैं, आप सीधे सीधे न्यूटन लिख देते हैं, 600 न्यूटन इधर लग रहा होगा और नॉर्मल रिएक्शन आप पर जो ज़मीन दे रही होगी। अलग अलग बनाते हैं इसकी, तो ये बताने की ज़रूरत नहीं, पूरे रस्सी में टेंशन टी ही होगी, है ना। ये तो वैसे भी 10 किलो का है तो ये 100 न्यूटन हो गया, 10 इंटू जी। तो टेंशन आपकी जो है वो पूरे रस्सी में, यानी कि इस पर ब्लॉक बनाओगे तो टी माइनस सौ इज़ इक्वल टू ज़ीरो आ जाएगा, यानी टी इज़ इक्वल टू सौ न्यूटन आ ही जाएगा। अब आपकी एफ बी डी देखिए, ये आप हैं तो आपने रस्सी पकड़ी हुई है तो आप पर टेंशन टी है, नॉर्मल रिएक्शन भी ऊपर है और प्लस वेट तो आपका नीचे लग ही रहा है जो कि 600 न्यूटन है। अब गौर कीजिए, तो नॉर्मल प्लस टेंशन माइनस छः सौ इज़ इक्वल टू ज़ीरो, क्योंकि नॉर्मल टेंशन एक डायरेक्शन में है, ये वाली फोर्स अलग है, तो नौ प्लस सौ माइनस छः सौ is equal to zero, nine minus five hundred, सौ घट जाएगा, is equal to zero, normal reaction पाँच सौ न्यूटन आ गया। यानी जो आपकी फोर्स है, जो आपका वेट है, उससे भी कम आप फील कर रहे हैं इस समय। ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि अब की बार इस टेंशन ने आपके वेट के अपोजिट लगना काम किया, यानी कि ये इसने आपके, आपके वेट ने ही इनफैक्ट आपको सपोर्ट कर दिया यहाँ पे, क्योंकि आपने टेंशन का डायरेक्शन बदल लिया आप, तो टेंशन का डायरेक्शन बदल लिया जिसकी वजह से आप पे नॉर्मल, यानी ये बहुत आसान तरीका होगा। यहाँ तो आप हल्का भी महसूस करेंगे इसको खींचने में और आसानी से खींच पाएंगे। वहाँ आपको अपना वेट भी साथ में एक प्रकार से खींचना पड़ रहा था, आप बहुत भारी महसूस कर रहे थे। तो ये एक बेहतर एग्जाम्पल आया समझ में। अब इसी के बाद मैं दूसरा एग्जाम्पल आपको समझाने जा रहा हूँ। दूसरा एग्जाम्पल मैं यहीं कर देता हूँ, since I have got some space left but I will not do. अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पे आप देखिए पहले। देखो इस क्वेश्चन में कहा क्या, पहले समझ लो। इस प्रकार से कोई बॉल है और एक बॉल ऐसे रखी हुई है इस तरीके से, है ना, और एक बॉल यहाँ पे रखी हुई है इस तरीके से, ठीक। थोड़ा सा फिगर में इस बॉल को छोटा बना दिया, इसको बड़ा बना दिया, मैंने फिगर थोड़ा सा गलत कर दिया। आप चाहें तो फिर से फिगर बना लीजिए, आप ऐसा फिगर कर लीजिए, इधर आप बड़ी बॉल बना लीजिए, ऐसे ऐसे बड़ी कर लीजिए आप, और इधर आप छोटी कर लीजिए, क्या फ़र्क पड़ता है, ठीक है। अब देखो ये वाली इधर इधर ये टच में है, ये आर है, इस पॉइंट को इसने क्यू कहा है। ये कह रहा है आर और क्यू पर, है ना, पॉइंट और आर और क्यू पर जो वॉल्स एग्जर्ट करेंगी इस पे फोर्स वो कितनी होगी। देखो ऐसा है, सिंपल सी बात है, जहाँ जहाँ कॉन्टैक्ट है वहाँ वहाँ बना लो, यहाँ नाम दे दो एन, तो ये एन से इसको दबा रहा होगा, ये एन से इसको दबा रहा होगा, ये तो हमको पुरानी प्रक्रिया है, हम लोग जानते ही हैं। इसी प्रकार से बॉल इसको दबा रही होगी और इंटरनल वॉल इसको दबा रही होगी। चूँकि आर दिया है पॉइंट तो क्यों ना इस चीज़ का, इस फोर्स का नाम आर ही रख लेते हैं। आर से इसको दबा रही होगी, आर। इसी प्रकार से यहाँ पे देखिए क्यू से ये इसको दबा रहा होगा, बदले में क्यू से फोर दीवार इसको दबा रही होगी। अब ये बात समझ में आई। अब अब सबको सेपरेट कर लेते हैं। अब समझिए इस चीज़ को, अब चीज़ों को सेपरेट कर लेते हैं। और क्या-क्या चीज़ दी हुई है पहले समझ लीजिए। ये टोटल डिस्टेंस 54 सेंटीमीटर दी है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और काफ़ी कुछ सीखेंगे आप इसमें, ध्यान से देखिए। ये 54 है सेंटीमीटर और ये जो ब्लॉक है ये ए है, ये ब्लॉक बी है। जो रेडियस ऑफ ए दिया हुआ है वो दिया है 12 सेंटीमीटर, रेडियस ऑफ बी जो दिया है वो 18 सेंटीमीटर दिया हुआ है, ठीक है। अब देखो ऐसा है, सबसे पहले दोनों ब्लॉक की आप एफ बी डी अलग-अलग बना लीजिए। एफ बी डी अलग-अलग बनाने के लिए देखिए ब्लॉक ऐसे रखे हुए हैं, ऐसे है और इस प्रकार से ये है, ठीक है। इनको मैंने थोड़ा सा अलग से इसलिए कर दिया, अभी आपको इसका मतलब समझेंगे। पहले मैं इनकी एफ बी डी बनाता हूँ, ठीक है। तो देखिए ऐसा है, ये जो इस छोटे वाले ब्लॉक पर फोर्स लग रही होगी वो तो ये वाली लग रही होगी, है ना। तो ऐसे ही आप फोर्स बना दीजिए, इसको एन बोल दीजिए, ठीक।
बदले में इधर दीवार इस पर कोई रिएक्शन लगा रही होगी, इस इस फोर्स को हम लोग पी देते हैं, यहाँ भी ऐसे ही फोर्स लग रही होगी, एक ऐसी एक इस प्रकार की, ठीक है। तो ये वाली बनाते हैं जो इस पर लग रही है, बाकी ये तो दीवार पे जो लग रही है वो तो ये वाली लग रही है, ठीक। तो ये हो गई। और क्या है भाई इसमें, ये दोनों तो फोर्स हो गई, बाकी इसका वेट नीचे लगा देते हैं, ठीक है। क्योंकि इसका वेट दिया है पंद्रह किलो, तो पंद्रह इंटू टेन न्यूटन के बराबर नीचे फोर्स लग रही होगी। और कुछ नहीं है भाई इसमें, है कुछ? बड़ा वाला ब्लॉक लेते हैं। बड़ा वाला ब्लॉक अगर आप देखें तो इधर से नॉर्मल रिएक्शन आर लग रहा है और इधर से नॉर्मल रिएक्शन क्यू हमने बोल दिया है, प्लस इसका वेट जो नीचे लग रहा होगा वो तो लगा ही दीजिए। वेट इसका दिया हुआ है कितना, साठ किलो, तो साठ इंटू दस कर देते हैं तो इतना न्यूटन नीचे लग रहा होगा। और प्लस ये वाला ब्लॉक जो इसको दबा रहा होगा उसके लिए फोर्स ऐसे बना देते हैं, उसका नाम हम लोग एन दे देते हैं, है ना। तो आपस में होती है म्यूचुअल फोर्सेस होती है, इधर लग रही है तो बदले में उतनी वो भी लगा रहा है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, यहाँ तक आपको क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं, अब ध्यान से देखना। देखो ऐसा है, एक काम करते हैं यहाँ पे, यहाँ देखो ये और ये तो ऑलरेडी ये वर्टिकल है, ये हॉरिजॉन्टल है, जो नहीं है उसको रिजॉल्व कर लेते हैं। तो ये फोर्स जो एन ऐसे लग रही है इसको आप आगे बढ़ा लीजिए, यहाँ लगा दीजिए। देखो फोर्स को आप अपनी उसकी लाइन ऑफ एक्शन में कहीं पे भी, अगर कोई फोर्स ऐसे लग रही है तो इस फोर्स को इसके लाइन ऑफ एक्शन में आप यहाँ भी ऐसे दिखा सकते हैं या आगे बढ़ा के कहीं, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे आते हैं, देखो ये अगर हम लोग इसको ऐसे बना दें, ए ऐसे नॉर्मल रिएक्शन, वेट तुम्हारे समझाने के लिए बना रहा हूँ, डेढ़ सौ न्यूटन इधर और इधर लग रही है पी फोर्स, ठीक है। हमने आगे पीछे करके अब इनको एकदम सही बना लिया, इसको आगे बढ़ा के ऐसे कर दिया, इसको आगे बढ़ा के ऐसे। अब एक काम करो, एक इस नॉर्मल का एक कंपोनेंट इधर ले लो, इस कंपोनेंट इधर ले लो। अब सवाल ये है कि मान लेते हैं इनका जो सीध है, चूँकि ये दोनों मैं इसलिए यहाँ पे बनाया था फिगर, अब समझ में आया, ये इन दोनों को जोड़ दो, ठीक है। वो बात अलग है कि इस पर इस प्रकार से वॉल भी थी। अब आप क्या करिए, ये इसलिए हमने किया यहाँ पे कि इससे आपका फ़ायदा होगा। देखो अगर इसको ऐसे जोड़ दो आपस में और फिर इतनी लेंथ ये ले लो और इतनी लेंथ ये ले लो और ये एंगल ले लो थीटा, तो अगर ये थीटा तुम ले लेते हो, यानी दोनों रेडियस जोड़ दिया तुमने, भाई ये आपका आर ए है और ये आपका आर बी है, है ना। तो इससे क्या बेनिफिट होगा, देखो ये टोटल लेंथ आपको 54 दी हुई है, तो अगर टोटल 54 दी हुई है तो इतनी लेंथ कितनी है ये हम बता सकते हैं। भाई देखो ये है इस वाले का रेडियस, तो इस वाले का रेडियस कितना है भाई, मुझे पता है इस वाले का रेडियस बड़े वाले का 18 है, तो ये 18 लिख लो, ये लेंथ 18 होगी। और ये रेडियस और ये रेडियस, तो इतनी लेंथ आप इसको ये वाली रेडियस के बराबर ही लेंथ होगी, इसको आप 12 लिख लीजिए। पूरे चौवन में से 54 में से अगर 18 और 12 माइनस कर दीजिए तो 54 में माइनस कीजिए, 54 18 12 जो हो 30 होता है, 30 माइनस करेंगे तो 24 आ जाएगा। तो ये लेंथ आपकी जो आ जाएगी 24। ये ट्रायंगल मैं फिर से यहाँ बना लेता हूँ ताकि ये समझ में आए कि ये 24 है। ये टोटल लेंथ आपकी 12 और 18 30 है, और पाइथागोरस थ्योरम से अगर सॉल्व करोगे तो 30 का स्क्वायर माइनस 24 का स्क्वायर ये 18 आ जाएगा। तो ये तुम्हारा बहुत बेनिफिशियल था। अब क्यों बेनिफिशियल था आप समझो, ये जो नॉर्मल था, अब आप इसी को बढ़ा दीजिए। देखिए यही तो नॉर्मल, इस पर जो नॉर्मल लग रहा था वो नॉर्मल हमने ऐसे ही तो बनाया हुआ है ना। तो ये एंगल और ये एंगल देखना है, तो ये देखिए अगर ये थीटा है तो ये भी थीटा होगा, तो ये वाला कंपोनेंट इसको आप एन कॉस थीटा लिख सकते हैं, और ये वाला कंपोनेंट हो गया एन साइन थीटा। अब समझ में आया, भूल जाओ इसको एन को। तो ये एन साइन थीटा, तो आप लिख सकते हैं N sine theta is equal to N sine theta is equal to one fifty आप न्यूटन लिख सकते हैं, ठीक है। और चाहें तो आप पी, अगर जो इधर लेकिन पूछा नहीं है चूंकि, तो इसलिए आप चाहें तो छोड़ दीजिए कि ये दीवार कितना इस पर फोर्स लगा रही होगी, पी लगा रही होगी, और पी आपका एन कॉस थीटा के बराबर होता है, लेकिन वो तो दिया ही नहीं है, नहीं दिया तो आप छोड़ दीजिए। फिर बता देता हूँ पी कितना होगा। पहले आप एन देख लीजिए, एन की वैल्यू आप लिख सकते हैं यहाँ पे N sine theta is equal to one fifty, तो N is equal to one fifty, और साइन थीटा को आप यहाँ पे देखिए, साइन थीटा को आप परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेन्यूज यानी एटीन बाय थर्टी, तो एटीन बाय थर्टी करोगे थर्टी ऊपर हो जाएगा, ठीक है, सिक्स थ्री ज़ा एटीन हो जाएगा और सिक्स फाइव थर्टी हो जाएगा, ठीक है। तो इससे आपका ये सॉल्व हो जाएगा, थ्री आप इसको सॉल्व कीजिए, ये हो गया फिफ्टी। तो ये जो नॉर्मल आ गया आपके पास ये टू फिफ्टी न्यूटन आ गया, ठीक है। तो नॉर्मल की वैल्यू 250 न्यूटन है, ठीक है, ये जो लग रही है। इससे क्या होगा, नॉर्मल आ जाएगा तो आप ये पी भी निकाल सकते हैं। पी की वैल्यू यानी ये दीवार इस पर जो, अगर दीवार ये बनाओ तो इस दीवार पर, इस दीवार पे जो फोर्स लग रही होगी वो पी लग रही होगी, तभी तो वो पी रिटर्न पे लगा रही होगी। ये दीवार पे अगर आर लगाई तो दीवार इस दीवार क्या लगा रही होगी, क्या फोर्स एग्जर्ट कर रही होगी, जो फोर्स ये एग्जर्ट कर रहा होगा, ये आर एग्जर्ट कर रहा है तो दीवार भी आर, तो ये आर एग्जर्ट, जितना ये एग्जर्ट हो रहा है, जितना इस पर लग रहा है उतनी एग्जर्ट कर रही थी। तो जो इतना ही एग्जर्ट कर रही थी वो तो हम लोग इधर दिखा रहे थे, बाकी इसने जो दीवार पे लगाई होगी वो ये लगाई होगी। इसी प्रकार से इसने नीचे वाले हिस्से ने इस जगह टच करके इस पर जो फोर्स लगाई होगी वो क्यू लगाई होगी, तभी इन रिटर्न उसने भी क्यू लगाई दीवार ने। यही पी क्यू और आर आपको रिएक्शंस बताने हैं। पी बता दिया मैंने, ये कितना लगा रहा है, भले ही पूछा नहीं था बता दिया। इसी प्रकार से आप आगे बढ़ जाइए। एन तो ये आपके पास आ गया। अब आप क्या करिए, ये आप इक्वेशन याद रखिए। अब ये वाले यहाँ पे पहुँचते हैं हम लोग। अब यहाँ पे नॉर्मल रिएक्शन फिर से बना दे रहा हूँ। यहाँ पे ये देखो, ये 600 न्यूटन नीचे इसका बना रहा हूँ मैं, ठीक है, ध्यान से देखिए, 600 न्यूटन नीचे लग रहा है, ठीक है, और क्यू इस पर नॉर्मल रिएक्शन इधर लग रहा है। इस एन को फिर से वही करेंगे, ये और इसमें डिवाइड कर देंगे। अभी बताने की ज़रूरत नहीं है कि अगर ये वाला पार्ट है, इस पर देख रहे हैं हम लोग, ये एन को हमने आगे बढ़ा दिया यहाँ पे, तो ये वाला कंपोनेंट एन कॉस थीटा हो गया, ये वाला ये थीटा है तो ये भी थीटा हो गया, तो ये N cos theta N sine theta हो गया। तो नाम दे देते हैं भाई यहाँ पे इसको डायरेक्टली, इधर ये वाली जो फोर्स लगेगी वो एन कॉस थीटा हो जाएगी और नीचे की ओर एक बना देते हैं एन साइन थीटा, ठीक। और जो इस पर रिएक्शन लग रहा है वो रिएक्शन बना दीजिए आप ऐसे आर, ठीक है। तो ये आर लग गया, एन साइन थीटा नीचे लग गई, एम जी छः सौ न्यूटन, और क्यू इस पर ऊपर लग रहा है, वो क्यू हमने ऊपर ऐसे करके दिखा दिया है।